हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आई होप, और मेरे को विश्वास है, होप नहीं विश्वास है कि आप लोग बढ़िया होंगे, क्योंकि आपने Integration Part 1 और पार्ट 2 दोनों देख लिए हैं और आपने उन रूल्स को कवर कर लिया है और आपने प्रॉमिस कर लिया अपने आप के साथ कि हम सारे पार्ट्स देखकर आज integration के अंदर मजबूत हो जाएंगे, अब से डरेंगे नहीं। तो आज हम शुरू कर रहे हैं पार्ट 3। हमने 7.2 तक के रूल्स और मेथड पढ़ लिए थे, आज हम पढ़ेंगे 7.3 और उसके आगे के रूल्स एंड मेथड जितना भी हो पाएगा। सबसे पहले हमारे पास अब जो मेथड है वो मेथड है ट्रिगो integration. अब ट्रिगो integration का क्या मतलब होता है कि जैसे आपको मालूम है ट्रिगो से वैसे ही बच्चों को डर लगता है और वो integration में भी आ गया, यानी डर का डर, डर का स्क्वायर हो गया है ना। तो डर का जो स्क्वायर है आज उसको हमने भगा देना है। ट्रिगो integration का मतलब है कि जो आपका टॉपिक स्टार्ट होगा वो integration के फार्मूलों से स्टार्ट होगा, integration के फार्मूलों से स्टार्ट होगा और लास्ट में जाके हल्का फुल्का हल्का फुल्का integration लगने वाला है, ज़्यादा मजबूत ज़्यादा भारी integration नहीं लगने वाला है। तो शुरुआत कहाँ से करनी है आपने? शुरुआत करनी है ट्रिगो के फार्मूलों से। तो वैसे तो बहुत सारे फार्मूले लगते हैं, लेकिन मेन मेन जो फार्मूले लगते हैं पाँच सात वही लिखवाऊंगा, बाकी तो आपको खुद ही लर्न करने होंगे और वो आपको मालूम है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक होता है उसमें आपको सारे फार्मूले मिल जाएंगे। तो सबसे पहले जैसे 2 साइन ए कॉस बी, ये होता है sine of A plus B plus sine of A minus B. दूसरा है 2 कॉस ए साइन बी, ये बराबर होता है साइन ऑफ, बीच में माइनस आ जाएगा, sine of A plus B minus sine of A minus B. ठीक है जी। इसके बाद हमारे पास है 2 कॉस ए कॉस बी, ये बराबर होता है cos of A plus B plus cos of A minus B. चौथा है 2 साइन ए साइन बी, ये बराबर होता है cos of A minus B minus cos of A plus B. पांचवा फार्मूला, जब भी साइन स्क्वायर थीटा आएगा तो 1 minus cos 2 theta by 2 करना है, और जब भी कॉस स्क्वायर थीटा आएगा आपने 1 plus cos 2 theta by 2 करना है। तो ये मैंने कुछ, जैसे बोलते हैं ना सैंपल, सैंपल के तौर पे ये फार्मूले लिखे हैं, बाकी कोई भी फार्मूला इसमें लग सकता है, कोई ऐसी परेशान होने वाली बात नहीं है, बस थोड़ा सा लर्न करके चलना है। और क्योंकि ट्रिगो और साथ में integration, तो ठीक है, तो कोई ऐसी बात नहीं। एक दो क्वेश्चन मैं आपको करके बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो अपने पास है साइन थ्री एक्स कॉस फोर एक्स, ये क्वेश्चन है sine three x cos four x, तो मतलब ये वाला देखिए साइन पहले फिर कॉस है, तो इस फार्मूले को लगाने के लिए आपने 2 से डिवाइड 2 से मल्टीप्लाई कर देना है, टू से डिवाइड टू से मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये हो गया two sine A cos B. ये देखिए two sine A cos B है ना फार्मूला, तो ये लगेगा sine of A plus B seven x, A plus B, A plus B seven x हो गया, plus sine of A minus B तो माइनस एक्स हो गया, sine of A minus B तो ये माइनस एक्स हो गया, ठीक है। और आपको मालूम होना चाहिए sine of minus theta minus sine theta होता है। कॉस जो होता है वो तो अपने माइनस को एब्जॉर्ब कर लेता है, कंज्यूम कर लेता है। C for cos, C for consume. Cos जो है अपने माइनस को कंज्यूम कर लेता है, लेकिन साइन जो है बाहर फेंक देता है। साइन जो है बाहर फेंक देता है, तो sine of minus theta is minus sine theta. तो ये माइनस बाहर आने वाला है, ये वाला माइनस जो है देखिए बाहर आने वाला है, minus half sine x d x, ठीक है। ये साइन बाहर आ गया। अब साइन थीटा का integration बोलिए, फार्मूला याद किए हैं ना? अरे यार ये एक बच्चा बीच में वो देखो वो बोल रहा है कि सर अभी थोड़े थोड़े याद हुए हैं। नहीं भाई नहीं, काम नहीं चलेगा, फिर वही आंखों के आगे अंधेरा छा जाएगा, फिर आपको आगे डर लगता है। नहीं, अपने आप के जो प्रॉमिस किया है उसको फोकस करिए। तो साइन का integration होता है माइनस कॉस थीटा अपॉन में डेरिवेटिव ऑफ थीटा, इस बात का ध्यान रखिए। साइन थीटा का होता है माइनस कॉस थीटा अपॉन में derivative of theta minus cos theta upon में derivative of theta plus c. तो ये एक मैंने क्वेश्चन करके दिखाया जिसमें कि मैंने फार्मूले लगा दिए डायरेक्ट। एक और करके दिखाता हूँ, ज़्यादा नहीं करके दिखाऊंगा क्योंकि ज़्यादा आप लोगों को करना है। अभी हम सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं किस चीज़ के बारे में, हम डिस्कस कर रहे हैं रूल्स एंड मेथड्स के बारे में। हम एक वीडियो ऐसी भी करेंगे जिसमें मैं कम से कम पंद्रह बीस क्वेश्चन मिक्स करके बताऊंगा, मिक्स ध्यान रखिए, लेकिन वो सारे पार्ट्स के बाद कि देखिए ये देखिए ये क्वेश्चन है, इसको देखते ही आपके दिमाग में वो रूल आना चाहिए, इसको देखते ही आपके दिमाग में वो रूल आना चाहिए, इसको देखते ही आपके दिमाग में ये रूल आना चाहिए। लेकिन पहले रूल तो याद कर लो भाइयों, है ना, ठीक है। इसके बाद जैसे फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन है हमारे पास, जैसे sine square two x plus one, sine square two x plus one और साइन स्क्वायर थीटा का integration होता है वन माइनस कॉस थीटा का डबल। साइन स्क्वायर थीटा का integration होता है वन माइनस कॉस थीटा का डबल, ठीक है जी। तो वन माइनस कॉस और थीटा का डबल, इसका डबल करेंगे तो ये हो गया फोर एक्स प्लस टू। सारा खेल फार्मूलों का है भाई। सक्सेस या समझना मैथ्स के अंदर उसका एक मंत्र है। वैसे लोग कहते हैं सक्सेस का कोई फार्मूला नहीं होता, मैं बताता हूँ सक्सेस का फार्मूला होता है पढ़ाई के अंदर। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी टॉपिक आप पढ़ रहे हैं उसको अच्छी तरह से लर्न करिए। इसीलिए तो मैं नोट्स वाला रजिस्टर अलग बनवाता हूँ, अच्छी तरह से उसको लर्न करिए भाई। गूगल मैप भी आपको रास्ता तभी बताएगा जब आप उसमें एड्रेस डालेंगे। आप एड्रेस डालेंगे तभी तो गूगल मैप एरो दिखाता है, ये जाइए वहाँ जाइए, यहाँ ट्रैफिक है, यहाँ से मत जाइए वहाँ से जाइए। लेकिन एड्रेस तो डालो भाइयों बहनों, माताओं, माताओं तो कोई भी नहीं है, लेकिन मोदी जैसे कहते हैं ना। तो कहने का मतलब यह है कि पहले आपको फार्मूले जो मैं समझाने जा रहा हूँ वो तो याद करिए, क्वेश्चन ना निकले निकलेगा, मैं जिम्मेवारी लेता हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब इसको अलग अलग करिए, half one d x minus half cos four x plus two. One का integration आपको मालूम ही चल गया अब तो एक्स होता है, कॉस थीटा का integration साइन थीटा होता है, अपॉन में derivative of theta plus c, cos theta का integration sine theta upon में डेरिवेटिव थीटा सी। तो इसका मतलब कहने का ये हो गया, आप समझ गए भाइयों कि आपको फार्मूले लगाने हैं ट्रिगो के, और लास्ट में जाके integration का तो मामला बड़ा थोड़ा सा है, थोड़ा सा है, थोड़ा सा है। कौन सा पार्ट चल रहा है? पार्ट थ्री। अब हम एक रूल पढ़ने वाले हैं, rule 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 rule. वो रूल क्या कहता है, अगर क्वेश्चन साइन में हो या क्वेश्चन कॉस में हो या क्वेश्चन दोनों में हो, क्वेश्चन साइन में हो, कॉस में हो या दोनों में हो, तो out of M N, out of M N which is odd, make that power even. Question sine में है, कॉस में है, क्वेश्चन साइन में है, कॉस में है, दोनों में से किसी में भी हो या दोनों में हो, तो जिसकी भी पावर ऑड होगी उसको इवन बना लेना है, और अगर दोनों ही पावर ऑड हो तो किसी एक को इवन बना लेना है। आगे बात समझ में? तो दोनों पावर ऑड हो तो किसी एक को इवन बनाना है, अदरवाइज दोनों में से कोई एक ऑड हो तो इसको इवन बनाना है, मिटा के नहीं बनाना है। बाद में बताता हूं कैसे बनाना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे पास क्वेश्चन आया sine cube x cos four x, sine cube x cos four x, देखिए पावर थ्री है ना, ऑड यही बोलते हैं, तो इसको इवन बना लीजिए। इवन बनाने के लिए एक साइन एक्स को अलग कर लीजिए, एक साइन एक्स को अलग कर लीजिए, तो साइन स्क्वायर एक्स हो गया ना इवन। अब इसको लिखिए one minus cos square x, अब इसको लिखिए one minus cos square x, फिर कॉस एक्स को टी मान लीजिए, कॉस एक्स को टी मान लीजिए, कॉस एक्स को टी मानेंगे, दोनों तरफ डेरिवेटिव लीजिए, तो ये हो गया minus sine x d x d t. वही था ना एक सब्सटीट्यूशन मेथड जिसमें फंक्शन और डेरिवेटिव दोनों दिए होते हैं, तो आपने फंक्शन को टी मान लेना, ठीक है। तो कॉस एक्स को टी माना, sine x d x d t minus extra है, माइनस को उधर ले जाइए, तो मैंने माइनस को उठा के उधर ले गया, माइनस डी टी हो गया, तो यानी मेरा क्वेश्चन बना वन माइनस टी स्क्वायर और टी फोर। अब इसकी ब्रैकेट खोल लीजिए, इसकी ब्रैकेट खोल लीजिए और टी फोर का आपको मालूम ही है टी फाइव बाय फाइव और टी सिक्स का T seven by seven, T की वैल्यू पुट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। टी की वैल्यू जरूर पुट करनी, जैसे चाय के साथ कुछ ना कुछ, टी के साथ कुछ ना कुछ खाते हैं, उसी तरह से टी की वैल्यू जरूर सब्स्टिट्यूट करनी है। बात समझ में आ गई यहाँ तक? चलो अच्छी बात है। ये रूल बड़ा इंपॉर्टेंट था, मैंने आपको बताया, आपने इसको अच्छी तरह से याद कर लेना है। अब मैं आपको कुछ फार्मूले बताने वाला हूँ, कुछ फार्मूले बताने वाला हूँ जो 7.4 से रिलेटेड हैं। तो सुनिए, देखिए हमारे पास तीन बेसिक फॉर्म्स होती हैं। एक होती है a square minus x square, एक होती है a square plus x square, एक होती है x square minus a square. तो ये तीन बेसिक फॉर्म्स होती हैं, a square minus x square, x square minus a square और a square plus x square. इसी के ऊपर बेस्ड हमारे फार्मूले हैं। ये, ये बाद में बताऊंगा ये चीज़, लेकिन ये तीन फॉर्म्स को सुनिए। हमारे पास फार्मूला क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल ये फॉर्म आ गई वन अपॉन में a square minus x square, ठीक है जी। इसी तरह से ये दूसरा फार्मूला, ये तीसरा फार्मूला, ये फार्मूला है हमारा चौथा। तो यही रूट में ले रहा हूं मैं, यही वाली फॉर्म को मैं रूट में ले रहा हूं, मतलब मैंने a square minus x square को विदाउट रूट लिया है, फिर a square minus x square को विद रूट लिया है, ठीक है। फिर ऐसे ही x square minus a square को विदाउट रूट लिया है और x square minus a square को विद रूट लिया है। फिर one upon a square plus x square को विदाउट रूट लिया है, one upon a square plus x square को विद रूट लिया है। तो वही तीन फॉर्म का खेल है, वही तीन फॉर्म्स हैं जो मैंने अभी आपको बताई, बस यह कि वो विद रूट हैं या विदाउट रूट हैं, ये आपको देखना है। इन फार्मूलों के लिए, इन फार्मूलों की एप्लीकेशन के लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि न्यूमरेटर मस्ट बी वन। रट लो भाई, रट लो, ये फार्मूले तभी लगेंगे डायरेक्ट। कब लगेंगे? अभी लगेंगे, लेकिन न्यूमरेटर वन होना चाहिए। अगर न्यूमरेटर वन नहीं है कितना? न्यूमरेटर अगर वन नहीं है तो ये फार्मूले नहीं लगेंगे, ध्यान रखिए इस बात का। तो ये फार्मूले क्या हैं? One by two a, one by two a log a plus x a minus x. ये ध्यान रखिए इस बात का, थोड़ा सा, थोड़ा सा लर्निंग वर्क भी करना पड़ता है ना। तो one by two a log a plus x a minus x, ये हो गया one by two a log x minus a upon x plus a, one by two a log x minus a x plus a. इसको लिखेंगे तो ये होगा one by a tan inverse x by a, one by a tan inverse x by a, ठीक है जी। ऐसे इसको लिखेंगे तो ये होता है sine inverse x by a, sine inverse x by a, clear है। ये होता है log x plus x square minus a square, वो एक दो बार करोगे ना याद हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे घबराओ मत। ये होता है लॉग एक्स प्लस, ये पूरा रूट के अंदर आ जाएगा, x square plus a square, one by two a, ठीक है, वन बाय टू ए, और ये a square plus x square one upon a tan in. ये मतलब आप इसको लॉजिकली समझ सकते हैं, इसको इलॉजिकली आप याद कर सकते हैं, ठीक है। इसको आप लॉजिकली समझ सकते हैं क्योंकि हमने फार्मूला लिखा हुआ है एक one upon x square plus plus one का, याद होगा आपको, टेन इनवर्स एक्स होता है, one upon x square plus one का फार्मूला होता है टेन इनवर्स, देखो उसी से बना हुआ है। और एक फार्मूला रूट में भी होता है, root one minus x square का फार्मूला होता है साइन इनवर्स एक्स, तो ये भी वही चीज़ है। तो इन दो फार्मूलों को हम लॉजिकली याद कर सकते हैं, बाकी को इलॉजिकली लर्न करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो ये फार्मूलों के ऊपर अब ये फार्मूले बने कैसे हैं ये नहीं बता रहा, लेकिन इन फार्मूलों को अप्लाई कैसे करना है वो बता रहा हूँ। और उससे पहले देखिए जो मैंने ऊपर तीन फॉर्म्स लिखी थी, वापस उस चीज़ को देखिए जो ऊपर मैंने तीन फॉर्म्स लिखी थी कि भाई हमने कोशिश तो यही करनी है कि ये फार्मूले डायरेक्ट लग जाएं, लेकिन अगर किसी कारण से फार्मूले डायरेक्ट नहीं लग रहे, अगर किसी कारण से ये फार्मूले डायरेक्ट नहीं लग रहे हैं, मेरे को याद नहीं आ रहे, ना पड़ोसी बता रहा, मैं बहुत परेशान हो गया, ना पड़ोसी बता रहा है और ना मेरे को फार्मूले लग रहे हैं, इनविजिलेटर बहुत टाइट आ गया, बहुत गुस्से वाला आ गया भाई, बिल्कुल गर्दन हिलाने भी नहीं दे रहा, पूछने भी नहीं दे रहा। मैं तो सोच के आया था फार्मूले अपने होशियार बच्चे से पूछूंगा, और वो भी जो है आज की डेट में चुप बैठा है क्योंकि इनविजिलेटर बोलने नहीं दे रहा। तो क्या करना है, ये फॉर्म याद कर लेनी है कि अगर क्वेश्चन के अंदर a square minus x square होगा तो put x equal to a sine theta. अगर क्वेश्चन के अंदर a square plus x square होगा तो put x equal to a tan theta.
अगर क्वेश्चन के अंदर x square minus a square होगा तो put x equal to a sec theta. कहने का मतलब यह है कि अगर फार्मूले नहीं लग रहे इनसे तो 100% क्वेश्चन सॉल्व हो ही जाएगा। ये अगर आप फॉर्म क्वेश्चन में अप्लाई कर देते हैं तो ये क्वेश्चन तो 100% सॉल्व कर देगा। बस थोड़ा सा, थोड़ा सा लेंथ की दिक्कत है, टाइम की दिक्कत है। अगर डायरेक्ट फार्मूले से 2 मिनट में हो रहा है तो इसमें तीन सवा तीन, सवा तीन, चार मिनट में भी हो सकता है। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन क्वेश्चन छोड़ने से तो अच्छा है, क्वेश्चन में समय बर्बाद करने से तो अच्छा है कि भाई फार्मूला नहीं समझ में आ रहा तो ये, लेकिन फॉर्म नज़र आ गई। और इसमें पता है क्या, एक और भी चीज़ आपको बताता हूँ, उन फार्मूलों के लिए मैंने क्या बताया, न्यूमरेटर 1 होना चाहिए। अब इसमें तो न्यूमरेटर 1 ना भी हो तो भी कोई बात नहीं, न्यूमरेटर 1 ना भी हो तो भी कोई बात नहीं। ये फार्मूले रट लो, ये सब्सटीट्यूशन बोलते हैं इसे, ट्यूशन में पढ़ने जाते हो ना, सब्सटीट्यूशन, सब ट्यूशन में जाते हैं सब्सटीट्यूशन। ये अगर आप याद कर लेते हैं तो ये आपको बहुत फ़ायदा करने वाला है कि फार्मूले, 10 तरह के फार्मूले याद करने की बजाय आप इन सब्सटीट्यूशंस को भी लगा सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम तो समय की है ना, पेपर के अंदर तो समय लिमिटेड होता है। इस पे तो जब कहते हैं जब जान पे बनाई तो बंदूक नहीं चलाई थी, लेकिन किसी ने हमला कर दिया, अब कोई भागने का रास्ता नहीं था, गोली मारनी पड़ती है। अपने बचाव के लिए भी कई बार कत्ल करना पड़ता है, समझ लो एक कत्ल वाला काम। तो जल्दी से बताता हूं मैं आपको इन फार्मूलों का एप्लीकेशन, ध्यान से सुनिए। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल अपने पास क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन बता रहा हूं पहले, जैसे एक्स स्क्वायर प्लस नाइन है तो मैं इसको लिखूंगा एक्स का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, तो ये फार्मूला बन गया x square plus a square, x square plus a square, तो वो होता है वन अपॉन ए, ये ए होता है हमेशा ध्यान रखना, कांस्टेंट वाली टर्म ए होती है, one upon a tan inverse x by a plus c, one upon a tan inverse x by a plus c, ऐसे डायरेक्ट अप्लाई कर देना। लेकिन अगर इसी में थोड़ा सा चेंज आ जाए, इसी में मान लो थोड़ा सा चेंज आ जाए, ये हो गया question for example four x square plus nine कर दिया आपकी बार मैंने, तो मैं इसको लिख लूंगा वन बाय टू एक्स का होल स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, फोर एक्स स्क्वायर को क्या लिख लूंगा, टू एक्स का होल स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, तो फिर वही formula one upon a, a मतलब three, tan inverse x by a मतलब two x by a, one upon a tan inverse x by a upon में डेरिवेटिव ऑफ दिस, ये ध्यान रखना। शुरू में मैंने आपको बताया था भूल जाओ, कुछ भी भूल जाओ, लेकिन ये जरूर याद रखना है कि जितने भी फार्मूले बने हैं वो एक्स के लिए बने होते हैं। ये इलेवेंथ में भी आपको बताया गया होगा, जितने भी फार्मूले बने हैं वो एक्स के लिए बने हैं, लेकिन अगर एक्स के अलावा कुछ आ जाए तो उसका भी इफेक्ट पड़ता है। जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल और देता हूं, फार्मूला बना हुआ है साइन एक्स, साइन एक्स का डेरिवेटिव cos x, formula पड़ा हुआ है ना, छोटा सा फार्मूला, एक्स के लिए बना, देखिए इसका एंगल एक्स है तो यहाँ पे एक्स आ गया, साइन एक्स का derivative cos x, sine x का derivative cos x, sine x का डेरिवेटिव कॉस एक्स, कितना आसान है। लेकिन मैंने आपको बताया एक्स के अलावा कुछ और आ जाए तो उसका भी इफेक्ट पड़ता है। जैसे मान लो यहाँ पे साइन एक्स ना होकर साइन टू एक्स हो गया, चेंज हुआ ना, अब साइन एक्स तो नहीं है ना, ये साइन टू एक्स है ना, तो चेंज हुआ तो क्या सेम डेरिवेटिव कैसे हो सकता है? तो साइन टू एक्स का डेरिवेटिव हो गया कॉस टू एक्स, तो इन टू में इसका डेरिवेटिव भी आएगा टू एक्स का, आएगा कि नहीं आएगा? मानते हो कि नहीं मानते? मानना पड़ेगा, नहीं मानोगे मेरा क्या लोगे, मानना पड़ेगा। तो कहने का मतलब यह है, जैसे यहाँ पे फार्मूला किसके लिए था, एक्स का स्क्वायर था, यहाँ पे अब टू एक्स का स्क्वायर है, तो अपॉन में डेरिवेटिव ऑफ टू एक्स भी आएगा। एक और बताता हूं चलते चलते, फिर उसके बाद हम पार्ट फोर में करेंगे, क्योंकि आपको ना थोड़ा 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 डोज दे रहा हूं, थोड़ा थोड़ा डोज दे रहा हूं ताकि आपकी भूख बढ़े और वो पच जाए। जैसे हम बहुत तेज भागते भागते आ रहे हैं, एक किलोमीटर भाग रहे हैं, दो किलोमीटर भाग रहे हैं, और आपने बोला मम्मी मम्मी मैं थक गया, पसीने आ गए, मेरे को एक गिलास पानी दो। मम्मी ने क्या किया, एक चम्मच पानी दिया। एक चम्मच पानी से कुछ भी नहीं हुआ, आपने और मांगा, मम्मी ने दो चम्मच दे दिया, और मांगा, तो आपकी प्यास बढ़ती चली जाएगी। और अगर आप दो गिलास इकट्ठे पी जाते तो प्यास बुझ जाती, आपको पता ही नहीं चलता कि प्यास होती क्या है, है ना, मज़ा भी नहीं आता। चलिए जल्दी से करता हूँ क्वेश्चन। जैसे मान लो आपके पास है रूट, आ, क्या लिखें, nine minus sixteen x square लिख लेते हैं, तो ये हो गया थ्री का स्क्वायर माइनस फोर एक्स का स्क्वायर। तो a square minus x square वाला फॉर्मूला हो गया, वो होता है sine inverse x by a, sine inverse x by x by upon में डेरिवेटिव वो बेस फोर, अपॉन में डेरिवेटिव वो बेस फोर। तो ये ध्यान रखिए, और कोई भी वीडियो है उसको अंत तक देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। सिर्फ अकेले अकेले मिठाई मत खाइए, दूसरों को भी मिठाई के जाने का मौका दीजिए। आपको बहुत दुआएं देंगे और आप स्वर्ग में जाएंगे। मार्क्स का तो अच्छा आना ही आना पक्का है। स्वर्ग में जाइए, हमारी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे इंस्टा के चैनल्स, उनके भी लिंक है, उनको भी देखिए। उनके ऊपर भी समय समय पर बहुत ही इन्फॉर्मेटिव, नॉलेजफुल और मोटिवेशनल वीडियोस डाले जाते हैं, तो आप उनको देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल बटन दबाइए। Okay, bye bye.